इस वीडियो में हम आपको बताएंगे man-made moon के बारे में यानी made in China moon क्या है ये made in china चांद दिखाएंगे इसी वीडियो में आप दिख में टेक टक मैं हूँ शुटी शार्मा अगर आप से हम कहें कि अब आने वाले वक्त में करवा चौत का चांद आप अपनी मर्जी से देख पाएं तो जी हां ये कोई कहानी नहीं बलकि आपको बता दें कि चाइना अब जल्द बना रहा है Made in China Moon जी हां Man Made Moon चाइना 2020 तक बना रहा है अब अपना चांद जो की फिलहाल टेस्टिंग में है इस चांद को realistically आस्मान में भेजा जाएगा और वो वहाँ शामिल होगा असली चांद और सितारों के साथ और आपको बता दें ये कोई करवा चौत के लिए नहीं किया जा रहा है ये चांद हर रोज फिलहाल चाइना के एक शहर चेंडू में ही लगाया जाएगा उसके आसपास ताकि जो वहाँ की street lights हैं उनसे जो खर्चा होता है वो बचाया जा सके तो वो street lights का का काम करेगा चांद जो यहाँ city में शहर में लगाया जाएगा ये made in China man-made mood essentially एक celestial body होगी जो की illuminated satellite होगी इसमें reflected coating होगी जो की sunlight को reflect करेगी और ये जो reflection होगा हो light के तोर पे earth पे आएगा वही आपको बताते हैं ये जो man-made moon होगा ये essentially जो normal moon है उससे 8 गुना जादा luminous होगा जादा light देने वाला होगा वही आपको बताते हैं ये जो man-made moon होगा यानी made in China moon ये जो धर्ती है उससे जादा दूर नहीं होगा क्योंकि जो original चांद है वो लगभग 3,80,000 km दूर है धर्ती से और ये जो moon होगा जो man-made moon होगा इसकी दूरी होगी धर्ती से सिर्फ 500 km पर scientist का मानना है कि जो चेंग्डू शहर में electricity use होती है street lights को जलाने में वो बचेगी और उसका जो सालाना खर्चा है वो है लगभग 173 million dollars जी हाँ इतना पैसा बचेगा अगर ये man-made moon जो है ये चांद इतनी रोशनी चेंग्डू को दे पाएगा कि street lights की अब जरूरत नहीं पड़ेगी तो एक तरे से अच्छा तरीका है विजली का खर्चा बचाने के लिए और वही scientist का मानना है कि ऐसी कोई स्थिती आती है जहां सुनामी है या भुगां पारा है तो उससे क्या होता है कि सारी जो street lights है, electricity, जगह की उस शहर की चले जाती है ब्लाक आउट हो जाता है तो उस वक्त में भी ये जो man-made moon है रोशनी दे पाएगा और ऐसी स्थिती में भी एक मददगार चीज थी ये साबित होगी साथ ही scientist का ये भी मानना है कि 2020 तक तो ये चेंग्डू शहर में आ जाएगा लेकिन लगभग और 2023 या पच्चिस तक भी ये moon बाकी के चाइना शहर में लगाए जाएगे यही नहीं चेंग्डू में जब 2020 में ये चांद बन जाएगा इसके साथ 3-4 चांद और शामिल होंगे और बाकी शहरों में भी ये चांद लगा दिये जाएगे और वो दिन दूर नहीं होगा कि दुनिया में बाकी जगों पे भी अब सभी जो कंट्री है अपने चांद बनाएगी और खर्चा बचाएगी या कोई आपात काली स्थिती होती है तो उसमें ये जो मैंनेड मून है वो मददगार साबित होगा लेकिन फिलहाल आप जो असली चांद है तक तक उससे काम चलाएए और उसका मज़ा लीजी